हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ लौकी का पराठा, जिसे हम बिना आटा को गूथे और बहुत ही कम घी में बनाकर तैयार करेंगे। एकदम से फुले फुले सॉफ्ट पराठे बनकर तैयार होंगे। और आपको मैं अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए बनाते हैं। यहाँ पर मैंने 400 ग्राम के करीब लौकी ली। एकदम से कच्ची लौकी लेने हमें, इसमें कोई बीज नहीं होने चाहिए। अगर आपकी लौकी कच्ची नहीं है, उसमें बीज हैं तो बीज अलग से निकाल दीजिए। और इसको मैंने छिलका उतार लिया। छिलका उतारने के बाद इसको मैं कद्दूकस कर लूँगी। अगर आप इसे चाहे तो मिक्सी में भी ग्राइंड कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैं इसको कद्दूकस कर लिया पूरी लौकी को, और इसको हम अलग एक साइड रख दें। हैं आगे की तैयारी करते हैं। यहाँ पर मैंने पाँच से छः लहसुन की कलियाँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया, इसको भी हम कूट लेंगे। यहाँ पर मैंने इसको थोड़ा मोटा मोटा ही कूट कर लेना है। और यहाँ देखिए दो मिर्च हरी मिर्च लिए, इसको भी मैं लहसुन और अदरक के साथ कूट लूँगी। देखिए यहाँ पर जो हमारा अदरक, लहसुन और हरी मिर्च है वो कूट गया है। अब यहाँ पर मैंने गेहूं का आटा लिया है। ये मैंने दो कटोरी भर करके गेहूं का आटा लिया। इसको पहले मैंने छान लिया था, छान कर ही लेना है। गेहूं के आटे का अब हम एक घोल तैयार करना है। इसमें कोई भी गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए, इसलिए हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इसका हमें एक स्मूथ सा घोल तैयार करना है। याद रखिए पानी थोड़ा थोड़ा करके ही डालिएगा, एकदम से सारा पानी डालने से इसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी और जिन्हें मिटाना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, इसलिए थोड़ा थोड़ा करके ही पानी ऐड करिए। यहाँ पर मैंने देखिए लगभग एक गिलास के करीब यहाँ पानी लगा है और इसकी इसी तरह से कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। यहाँ पर देखिए कोई भी इसमें गुठलियाँ नहीं बची है। अब इसमें हम मसाले डालते हैं। यहाँ पर मैंने एक चम्मच नमक लिया, आप अपने स्वाद के अनुसार लीजिएगा। और इसके बाद यहाँ पर मैंने एक चम्मच साबुत जीरा लिया है। साबुत जीरा डाइजेशन में बहुत अच्छा रहता है और इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और यहाँ पर एक चौथाई चम्मच मैंने हल्दी का लिया। उसके बाद जो हमने घिया कद्दूकस करके रखी थी उसको भी इसमें डाल देंगे। और इसके बाद यहाँ पर मैंने एक चम्मच ये अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का जो पेस्ट था एक चम्मच वो इसमें डाल दिया है। और एक प्याज को मैंने उसको भी कद्दूकस करके ले लिया है। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और एक टमाटर को भी मैंने यहाँ पर कद्दूकस कर लिया था। अगर आप चाहे तो इन सब चीज़ों को आप मिक्सी में ग्राइंड करके भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे, आधा चम्मच के करीब। और इसमें थोड़ा सा ये चिली फ्लेक्स लिया है, ये एक चौथाई चम्मच होगा और ये भी इसमें डाल देते हैं। उसके बाद ये मैंने भुना हुआ जीरा लिया है, ये भी एक चौथाई चम्मच के करीब है। ये आप मसालों को आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब इसमें हम अच्छे से इसको घोल में मिक्स कर देंगे सभी चीज़ों को। अगर आपको घोल का थोड़ा गाढ़ा लग रहा है तो इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। मैं इसमें आधा गिलास और पानी का ऐड कर देती हूँ। इसमें हमें थोड़ा लिक्विड अच्छा सा घोल तैयार करना है। देखिए इस तरह से घोल तैयार होना चाहिए। ये घोल हमारा एकदम से परफेक्ट तैयार हो गया है। अब हम आगे चलते हैं गैस की तरफ।
पैन को मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। यहाँ पे हमें गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो ही रखना है और इसमें हम जो घोल हमारा तैयार किया था इस तरह से ये डाल देंगे। जितना भी आप मोटा पतला करना चाहते हो उसी तरह से डाल दीजिए। ये मैंने देखिए एक साइड से सिक चुका है। इसको एक साइड से सिकने में एक या दो मिनट लगे हैं। इसको हम थोड़ा सा ऊपर से घी ऐड करेंगे और उसको हम एक साइड से पलट देंगे। हमें इसको दोनों साइड से इसी तरह से पका लेना है। एक दो मिनट ही हमें दूसरी साइड भी लगा है और इसको हम इस तरह से पलट देंगे दूसरी साइड भी। इसको अच्छे से पका लेना। इसको इस तरह से दबाएंगे तो ये जो हमारा पराठा है अच्छे से फूलने लगेगा और अंदर से भी कच्चा नहीं रहेगा। इस फूलेगा तो इसका मतलब ये हमारा अंदर से भी कच्चा नहीं है, एकदम से परफेक्ट बनकर तैयार होगा और बहुत ही कम घी का यूज़ होगा इसमें। यहाँ पर देखिए मैंने दूसरा पराठा भी इसमें डाल दिया है। इसी तरह से हम दो चम्मच जो बड़ी है ये भर करके डाल देते हैं और इसको अच्छे से फैला देते हैं। देखिए दूसरा पराठा कितना अच्छे से फूल गया है, दिखाई दे रहा है ना, एकदम से सॉफ्ट और फूला फूला पराठे बनकर तैयार होंगे। और इसमें एक चम्मच से भी कम घी लगा है एक पराठे में। जिस तरह नॉर्मल पराठे बनाते हैं हम उनसे कम घी लगता है। देखिए आपको दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है। ये एक बहुत ही अच्छा तरीका है बच्चों को लौकी खिलाने का और ये टेस्टी तो है ही और हेल्दी भी, क्योंकि इसमें हमने बहुत सारी सब्जियां शामिल की हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, bye.